आजीश कुमार, देश में कोरोना संक्रमन के एक दिन में सबसे ज़ादा मामले सामने आए पिछले 24 घंटों में कोरोना के 5711 नई के सामने आए देश में कोरोना मरीज बढ़कर 16,750 हो गया कोरोना संक्रमन से अब तक 3,303 मौत हो चुकी है कि 42,298 लोग इलाज से ठीक हुए है केंद्रिय स्वास्त मंत्राणे ने बताया है कि लॉकडाउन की वज़स से संक्रमितों के ठीक होने की रफ्तार में तेजी आई है रिकवरी वेट बढ़कर कर 41 पिस्दी हो गया है और जब तक वैक्सीन नहीं आ जाती तब तक कोरोना संक्रमित की रोग ठाम पर सरकार का फोकस है तो 42,298 लोग इलाज से ठीक भी हो चुके है बिहार में कोरोना के आखले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं अब तक 167 लोग कोरोना संक्रमित मिले हैं पिछले 24 घंटे में 112 नहीं मामले सामने आई बिहार में अब तक 571 मरीज कोरोना को मात देकर ठीक हो चुके हैं जब को पिछले 24 घंटे में 37 मरीजों को अस्पताल से छुटी मिली है तो इधर बिहार में इस महामारी की चपेट में आकर मरने वालों का आख़़ा नौ पहुँच गया है और बिहार में अब तक 53,361 सेंपल्स को की जाच की गई है दरसल प्रवासियों की बिहार वापसी के बाद कोरोना संक्रमन के आख़़ों में तेजी आई है तीन मई के बाद बाहर से बिहार आए 788 प्रवासी कोरोना संक्रमित पाए गए है अब तक दिल्ली से आए 240 प्रवासी कोरोना पोजिटी पाए गए केंद्रिय स्वास्त मंत्राले का दावा है कि संक्रमितों के ठीक होने की रफ्तार में तेजी आई है और रिकवरी रेट बढ़कर तकरीबन 40 पीज़दी हो गया है और जब तक वैक्सीन नहीं आ जाती तब तक सरकार का फोकस कोरोना संक्रमन से बचा उपर है हालाकि महराष्ट में कोरोना से रिकवरी रेट सबसे कम यानि की महज 26 पीज़दी है महराष्ट में देश के 35 पीज़दी कोरोना के मामले है भारत में कोरोना से संक्रमितों का आकड़ा एक लाह के पार पहुँच चुका है मौत का आंकड़ा भी 3000 के ऊपर है रोजाना संक्रमित होने वालों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है बधवार सुबह स्वास्त मंत्राले ने कोरोना को लेकर जो आंकड़ा जारी किया उसके मताबिक देश में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या 1,6,750 है अभी देश में कोरोना के एक्टिव केस 16,149 है जबकि कोरोना को मात देकर 42,298 लोग ठीक हो चुके है वहीं कोरोना से अब तक 3,303 लोगों की मौत हो चुकी है भारत में पिछले कुछ दिनों से जिस तरह कोरोना के नए मामले आ रहे हैं वह चिंता में डालने वाले हैं कोरोना संक्रमितों के मामले में भारत 11 अस्थान पर है पिछले एक दिन में कोरोना से संक्रमित होने वाले आंकड़ों पर गौर करें तो भारत में स्पेन, इटली और ब्रिटन से भी ज़्यादा नए मामले आए हैं पिछले एक दिन में भारत से जाधा कोरोना के केस केवल अमेरिका, रूस और ब्राजिल से आये हैं कोरोना से एक दिन में मौत का आंकड़ा देखें तो भारत से जाधा मौतें केवल अमेरिका, ब्राजिल, ब्रिटन, इकली और मैटसिको में हुए हैं बावजुद इसके एक आंकड़ा है जो रहत दे रहा है और वो है भारत का recovery rate यानि कुल संक्रमित मामलों के मुकाबले ठीक होने वालों की संख्या भारत में कोरोना से recovery rate लगातार बढ़ रही है इसका मतलब है कि कोरोना को मात देने वालों की संख्या रोज बढ़ रही है एक माई को भारत में कोरोना से रिकवरी रेट 25.63 फीस्दी थी पांच माई को रिकवरी रेट बढ़कर 28.17 फीस्दी हो गई दस माई को भारत में रिकवरी रेट 30.75 फीस्दी थी पंद्र माई को भारत में रिकवरी रेट बढ़कर 34.06 फीस्दी हो गई उत्तर प्रदेश, आंध प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना में कोरोना से रिकवरी रेट 57 फीजदी से 64 फीजदी के बीच है जबकि पंजाब और हरियाना में रिकवरी रेट 65 फीजदी से ज्यादा है दिल्ली गुछरात और मध्य प्रदेश जहां कोरोना के काफी केस हैं वहां भी रिकवरी रेट 40% से ज्यादा है यानि हर 10 में से 4 कुरोना मरीज रिकवर हो रहा है उत्तर प्रदेश में रिकवरी रेट 69.24% है आगए प्रदेश की रिकवरी रेट 74.02% दिये राजस्थान में रिकवरी रेट 57.09 फीज दी है तिलंगाना में ये रेट 61.81 फीज दी है जबकि पंजाब में रिकवरी रेट 82.01 फीज दी है और हर्याना में रिकवरी रेट 65.04 फीज दी है दिल्ली में रिकवरी रेट 45 फीज दी है तो वहीं गुजरात में 41.54 फीज दी औ पूरे भारत की तस्वीर देखने पर पता चलता है कि 23 राजियों और केंदर शासित प्रदेशों में रिकवरी रेट 40 पीज़दी से ज्यादा है। वहां 37 हजार से ज्यादा कोरोना संक्रमित के केसें और करीब 26 पीज़दी। कोरोना के सबसे ज्यादा करीब 35 पीज़दी केस महाराष्ट में ही है। दुने दशमलव दो है जबकि दुनिया का आखड़ा 4.1 है फिर रिपोड जी मीडिया उधर कोरोना से उबजे हालात की मुख्यमंत्री नितीश कुमार लगातार समिशा कर रहे हैं मुख्यमंत्री ने सभी कक्षाओं के लिए एक कंटेंट डवलप करने का नर्देश दिया ताकि ओनलाइन सिख्षा देने में सहुलियत हो जितने भी पाठिक्रम के टेक्स्ट बुक हैं उन्हें भी डिजिटलाइज दिया जा रहा है ताकि वो सभी विध्यार्थी को आसानी से उपलब्द हो सके इसके साथ ही सभी प्रखंडों में जो आधार सेंटर्स हैं उन्हें स्थाई रूप से फंक्षनल करने का नर्देश दिया गया है थाकि कि किसी को आधार कार्ड बन बाने में कोई दिक्कत ना हो लोगों की सुभिधा के लिए जिलों से जो गियार सिसी बना हुआ है वहाँ ओनलाइन आधार कार्ड हेतु पूरी विवस्ता करने श्रमत शुत्र में वेजजच को लेकर कुछ सुधार किये गये हैं इसे लेकर श्रम संसादन विभात को कहा गया है कि एक्ष्ट्रा टाइम में वेजच को लेकर सुष्टता नहीं थी उसके संबंध में सबस्टे क्लिरिफिकेशन निकालने शहरी गरीबों के लिए जो अफोडेबल हाउसिंग है उन्हें रियायती तरोपर मोहिया कराने और बिहार में श्ट्रीट वेंडर्स की संख्या काफी है उनके लिए भी पैकेज में डिकलेरेशन है श्ट्रीट वेंडर्स का सर्वे ठीक डंग से कराये ताकि कोई भी श्ट्रीट वेंडर्स छूटे नहीं और जोगी उनके लिए योजना बने उसका वो पूरा लाब ले सके क्योंकि अभी लॉकडाउन पीरियट है स्कूल्स, कॉलेज़स बगरा बंध है तो ये निदेश दिया गया था माननी मुखमंत्री द्वारा कि अब सब कच्छाओं के लिए जो ई-कंटेंट है उसको डेवलप करने का काम किया जाए तो इस पर सिच्छा विभाग जो है वो 6 से लेके 12 तक के क्लास के लिए इकंटेंट काफी अद तक डेवलप कर चुका है और आप जानते हैं को 9 बिहार के अंतरगत 19 के लिए तो इस चली रहा है पर बाकी क्लास के लिए भी ये निदेश दिया गया है कि इकंटेंट जो भी है वो डेवलप करा लिया जाए एक राशन कार्ट धारियों को हम लोग 1000 रुपए दे रहे थे अभी तक 1 करोड 31 लाग परिवारों को ये राशी दे दी वही इसके अलावा जिविका और NOLM से जो चिन्नित थे उनमें से भी अभी तक 13 लाग परिवारों को ये राशी दे दी वही है उनके पास राशन कार्ट नहीं था ये प्रोसेस चल रही है पर एक जो मुख्य समस्या सामने आ रही थी कि बहुत सारे लोगों का आधार लिंक नहीं था राशन कार्ट से तो इसके लिए मानिमत मंतरी जी ने ये भी निदेश दिया है कि जो आधार सेंटर है प्रकंडों में उनको इस थाई रूप से फंक्शनल कर दिया जाए ताकि किसी को आधार कार्ट बनवाने में दिक्कत नहीं हो और पटना से खबर है कि कोरोना संक्रमन को लेकर मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने नियमित बैठकी है मुख्यमंतरी बोले कि लंबे समय से लॉकडाउन चल रहा है इसलिए समाज के अंतिम पंक्ती के व्यक्ती का विशेश से ध्यान रखें अधिकारी टै करें जरूरत मंदों तक सरकारी सुविधा का लाब दें अधिकारी जन परतिनिधियों के सहयोग से समन्नों इस्थापित करें और प्रवासी मजदूरों के लिए रोजगार का विशेश से धान दे रासन, सामाजिक सुरक्षा पेमशन और अन्य कल्यानकारी योजनाओं का जरूरत मंदों को लाब मिले सभी प्रखंडों में आधार कार्ट बनाने के स्थाई विवस्था हो बड़ी तादात में आ रहे प्रवासी श्रमिकों को अच्छी तरीके से क्वारेंटीन सेंटर पहुँचाया जाए क्वारेंटीन सेंटर पर प्रवासीों की संख्या बढ़ रही है बाहर से जो भी लोग बिहार आना चाहते हैं सब को लाया जाए बाहर से आने में कोई भी चल्दबाजी न करें धैरी रखें बिहार में लॉकडाउन के बीच आटो और ई रिक्षा और और इवन के फॉर्मूले पर चलेगा यानि कि सम और विशम जिस गाड़ी का अंतिम नंबर 2 से विभाजित होगा वो सम यानि कि इवन है और जिस आटो या ई रिक्षा का अंतिम नंबर 13579 से विभाजित होगा वो और है सुमवार बुदवार और शुक्रवार को और नंबर के बाहन चलेंगे जबके मंगलवार, गुरुवार, शनिवार और रविवार को ईवेन नमबर के भाहन चलेंगे लेकिन उनका परिचालन कुछ शर्तों के आधार पर होगा काम लगातार चलता रहेगा और हमारे विभाग के सभी अधिकारी राद दिन मेहनत कर रहे हैं तो इस परकार से जब संख्या कम हो जाएगी आने वालों का तो निश्वी तोर पर जब इस तरी का महोल होगा तो हम लोग संक्रमन जो है कम होंगे तो उसका ख्याल करते हुए हम बड़ी बसों का भी परिशालन शुरू करें थी पहले से आदेशित दुकानों को भी खोलने का निर्ने लिया गया है लॉग डाउन के चौथे फेज में मिली छूट के तहत राजधानी पटना में कंटेन्मेंट जोन को छोड़कर कई इलाकों में दुकाने खुली बाजार में दुकानों के खुलने के बाद पटना जिलाधिकारी कुमार रवी ने शहर के अलग अलग अलाकों के दुकानों का निर्फशन किया डियम के साथ और मंडल पदाधिकारी भी मौजूद रहे डीम ने धुकान और कई रेस्टूरेंट का जायजा लिया और सभी को सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखने सैनिटाइजर या फिर सावुन का इस्तेमाल करने का नर्देश दिया डियम दे निर्देशों का उलंगहन करने वालों के खिलाब सक्त का रवाई करने की चेतावनी दी तो इसमें ये ध्यान इन लोगों को बताया जा रहा है कि होम डेलेवरी के समय बहुत ही सतर्क हो करके होम डेलेवरी करें और जो भी फूट आइटम्स हैं जिसमें पैक करके भेजते हैं उसको प्रॉपरली सैनिटाइज करके भेज़ें ये इनको निर्देश दिया गया इसी शर्त पर दिया गया है कि उस तरह से उसको फॉलो करेंगे कितने लोग इसमें काम कर सकते हैं जो कापी संख्या होती है यहां से लेके जाने वाले इसमें इस तरह से काम की संख्या निरधारित की गए कि जो इनका किचिन है या जो यहां पर डेलिवरी करने का सिस्टम है उसमें सोसल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो सकते हैं राज़ानी पटना में लॉकडाउन चार में मिली छूट के तहट कपड़े की दुकाने भी खुल गई है बोरिंग रोट के एक कपड़े की दुकान पर जब मालिक और स्टाफ साफ सफाई के लिए पहुंचे तो उनके होश उल गए लॉकडाउन में बंदी के दर्मियान दुकान में चूहों ने जम कर उत्पात मचाये था चूहों ने हर रेक में चार पांच साड़ियां कुतर दी पहले ही बंदी को लेकर बुरा हाल जेल रहे दुकानदारों की मुश्किलें और पड़ गई अभी चूहों के पहुचाए गए नुकसान का जाइजा लिया जा रहा है क्योंकि इसके लिए हर एक साड़ी को बारीकी से देखना पड़ेगा लॉकडाउन फोर में कुछ रियायत मिली है और विशेस सर्त और एहतियात के तहत दुकान जो है बेवसाई के तौर पे अगर देखे तो और इसके अलाबा इद जो है उसकी भी खरिदारी जो है इस साल मार खा गई लिहाजा नुकसान किस तरीके का है देखे यहाँ पे जो लोग है वो ये देख रहे हैं कि चूह से कितना नुकसान हुआ है और हर एक सारी को निकाल निकाल कर देखा जा रहा है और बरी संख्या में चूहे ने सारी का नुकसान किया है और ये देखे यहाँ पे किस तरीके से ये नुकसान हुआ है चूहा जो है वो बंद परे रहे है चूही लगभग 55 दिन से ज़्यादा दुकान तो ये चुहे ने ये देखे कीमती सारी है यहाँ पे इसको कत्वर दिया है चुहे ने अपने करामात यहाँ भी दिखाए है ये सारी भी जो है वो पूरे तरीके से काट दिये है ये पिली सारी कीमती सारी है दुकानदार के नुसार देखे पूरे सारी को कई तह तक जो है कई जगों पे इस तरीके से और ऐसे ही तमाम जो दूसरे जगे देखे पूरे चुहे ने इसको नीचे से कुतर डाला है तो अब ये दुकान में जो है कोशिश है देखी यहां पर एक एक सारी को देखा जा रहा है कि चुहे ने किस तरीके से नुकसान किया है और इसकी परटी सी हम जानकारी लेते हैं किस तरीके का नुकसान हुआ है तुटल इसके बाद आब ने देखे इतना चुहा बगर नुकसान किया तो पुल मिलाकर देखे तो बैवसाय का नुकसान अलग है और बंद रहा दुकान काफी दिनों तक चुहे से भी काफी नुकसान हुआ है खास तर पे कपरे के दुकान में और कई सारे किमती सारी और जो सूट के कपरे हैं उसको चुहे ने कुतर डाले हैं के अर्विजाय के साथ रजनीष जी मेडिया पत्ना और खबर पत्ना से हैं बिहार में फसे केरल के लोगों को कॉंगरीस की और से वापस भीजा गया सदाकत आश्यम से करीब नबबैं को रवाना किया गया बिहार के विभिन जिलों में केरल के लोग थे कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदर मुहंजा ने उन्हें विदा किया अंग वस्तर देकर उन्हें विदा किया गया रास्ते के खाने की विवस्था की गई और कॉंग्रेस के और से कई अन्य शहरों मे लिए बाकाइदे बस लाई गई है जो कांगरेस के प्रदेस अजेक्ट है वो यहां पर आए है और इस बस में जो लोग सवार होने जा रहे हैं उनको एक तरह से स्वागत किया जा रहा है उनको जो अंगवस्त्र है गमचा है वो दिया जा रहा है और किस तरह से यहां पर पू इक दो मेना से परिस्टाथ थए उनलोग ने संपर्ड के अस्थापित किया भी इह प्रजच कंग्रेश कमिटी ने इन लोग को जाने का ववस्था यहां पर बिहार प्रदेश कंग्रेश कंग्रेश कमिटी displacement आप सब लोग सुबार से यहां पर हैं। जब हमनों को जानकारी मिल है कि लोग अलग लग लग वैवस्ताबे असरह वैं यह तैन वहाँ इंसलों दो है हैं यह नो औंड गया में Sangat assignoda आपके गया में इन सब लोग के एख्ठा करके यहां से बैसे महिलाएं भी है क्या पी और पुरुष मी beginning जैसे कि आप देख रहे हैं लोग खाना पीना दिया गई रास्ति के भी खाने कर लोगों कर से क्या करते थे थे हैं अपना गल्डी से यह साथ तौर पर है राजेस्जी है आप लोग अंगबस्त अच्बाइब सब को अंगबस्त देला है कि गास्ते में अगर इसके बाद मार्स तूट जाएगा ऐसी इस्तिति में गमचा इंको बहुत कामा आगा कि मुह बांधने करम में पानी नहाने के समय ते यह मंगबस्त अरकाम में आ जागा इसलिए अंगबस्त के दूपिन का समान भी हो रहा है ज लोग अपने चोटा सा योगदान जो भी कर सकते हैं प्रैस कर रहे हैं कमरमेन बीजे के साथ शैलेंद्र जी मीडिया पटना लगातार बढ़ रहे कोरोना भायरस के संक्रमन के बीच बिहार के स्वास्त विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार का तबादला कर दिया गया संजय कुमार को परेटन विभाग दिया गया है तो वहीं उनकी जगह पर उदै सिंग कुमार को स्वास्त विभाग के प्रधान सचिव की जिम्मेदारी दी गई है सचिव का यहां पर तबादला हो गया है चुनावी साल में कोरोना संक्रमन काल के जाधा खिचने के कारण बिहार में राजनेता परिशान हैं सभी दलों के नेता इस साल होने वाले संभाविच चुनाव की तयारियों को लेकर चिंतित हैं इस बीच विपक्षी दलों के महागटवंधन में शामिल तीन दलों के निताओं ने मंगल बार कुपंद कमरे में वैठक कर सियासी हलचल तेज कर दी आरजेडी और कॉंग्रेस ने वैठक की जानकारी नहीं होने की बात कहकर जादा महतों नहीं दिया तो जेडी और बीजेपी ने विपक्ष पर निसाना साधा तो महागडबंदन का सवाल उठाते हैं तो महागडबंदन का मतलब होता है राष्टी जनता दल तरियो से जादा और कॉंग्रेस पार्टी और जो तीन घटक दल हमारे छोटे-छोटे दल है वो जब सभी लोगों के लिए जब वैठक आहोत की जाएगे आदर ने लानुप सब्सार जादब जी के आदेशा हमसार तो महागडबंदन का बच्छक होगा अभी तो में हम लोगों का लड़ाए है कि या सुसासन सरकार जो कहने वाली सरकार है या जो आज के तारिक में बिहार में जो खास्ता हाल है इस पर जो है चिंता करने का काम तेजिस्टी जाएग और कांग्रेश पार्टी के तमाम राष्टी नितिव से लेके प्रदेश नितिव करता है जंता के सेवा में मगन है अभी मीटिंग चुनावी मूट सीट बडवारे की बात कर रहे है हुजूर समय आएगा चुनाओं का ये सब कर लिजेगा अभी मैं आपसे विंती करता हू हाथ जोड के विंती करता हूँ साथ हाईए इस कुरोना के लराई में साथ दीजिए चुनावी तो आएंगी जाएंगी सरकारे बनेगी बिगरेगी पर पहले बिहार रहना चाहिए बिहार ववासी स्वस्त रहने चाहिए चोटे बच्चों पर ध्यान नहीं देना कितना घातक हो सकता है इसकी बानगी देखने को मिली पटना सिटी के अगम कुआ धाना इलाके के कुमरार स्थिति इलाके में जहां एक मकान के तीसरे फ्लोर के बालकोनी से खेलते हुए डेर साल का मासूम बच्चा नीचे रोट पर गिर कर तलपने लगा काफी देर तक मासूम रोट पर तडपता रहा कुछ देर के बाद पॉलोसियों द्वारा शोर मचाने पर घर के लोग निकले बच्चे की हालत देखकर चीक पुकार मच गई आनन फानन में बच्चे को नजदी की अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने बच्चे की हालत नाजुक देखते हुए आईजी आईएमस रेफर कर दिया ये पूरी घटना घर के बाहर लगे सिसी टीवी के कैमरे में कैद हो गई परिवार वालों ने बताया कि मासूम बच्चे का नाम देवेश उर्फ लड़ू गोपाल है जो घर में खेलते खेलते बालकनी में चला गया था जहां उसका पैर फिसल गया और नीचे सड़क पर जा गिरा उस वक्त बच्चे की मा किचन में थी शोर होने के बाद पता चला कि बच्चा नीचे रोट पर गिरा बच्चा फिलहाल आईजी आइमस में जिन्दगी और मौत के बीच जूज रहा है मदुवनी में पानी भरे गड़े में डूबने से चार किशोरियों की मौत हो गई गटना बेनी पट्टी थाना इलाके के विशनपूर पंचायत के भंगी दी टोले की है जेसी भी से खोदे गए एक गहरे गड़े बारिस का पानी भरा हुआ था जिसमें दो जुरुवा बहने समय चार बालिकाओं की डूबने से मौत हो गे काफी प्रयास के बाद ग्रामिनों और गोता खोनों के सहयोग सशब को बाहर निकाला गया इधर ग्रामिनों के द्वारा घटना के सुचना पुलिस को दी गई सुचना मिलते ही पुलिस घटनास तल पर पहुँचे और शब को कबजों मे लेकर पुश्टमाटम के लिए सदर हुस्पीटल भेजा मुतिहारे में पंजाब नेसनल बैंक के मेहसी ब्रांच में हत्यार बंद लुटेरों ने 6,80,000 रुपे लुटे दो मोटर साइकल पर सवार होकर 5 लुटेरे बैंक में पहुचे तीन बैंक के अंदर और दो बैंक के बाहर गेट पर खड़े हो गए बैंक के अंदर प्रवेस कर लुटेरों ने हत्यार के भल पर सभी स्टाफ को कबजे मिलिया फिर कैस काउंटर पर रखे 6,80,000 रुपे लुट लिये लुटेरे बैंक के अंदर से महज 2-3 मिनट में ही पैसे लुट कर चल दिये लुटेरे जिस रास्ते से भाग रहे थे उसी कटहा गाउं के रास्ते दारोगा बालमी के सिंग लॉट रहे थे दारोगा को देखकर लुट के रुपे रखे एक मोटर सैकल पर सवार ती लुटेरा भाग निकला और दूसरा मोटर सैकल पर सवार दो लुटेरा दारोगा से भिड़ गया दोनों लुटेरा को धरोगा से भिरते देखकर गाउं के ग्रामनों ने पुलिस की मदद की और दोनों लुटेरों को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया पुलिस पकड़े गए दोनों लुटेरों से पूछ ताज करने में जुटी हुई है पिस्टोला रादे में के दी ले गया तो उसमें से पैसा ने कोड़ा ओर चोड़ा में नहान जी क्या बोटका उसी देर में रखते लाए अप रादे कितने की संख्यां में ते ही टिन के देखते रहिए जी बिहार जार कंड झाल झाल